हेलो दोस्तों, welcome to our channel. आज इस वीडियो में बात करते हैं कि फॉर्म FCGPR file करने के लिए दोस्तों क्या प्रोसेस है। प्रोसेस में दोस्तों इसके तीन स्टेप होते हैं। पहले हमें एंटिटी यूजर क्रिएट करना होता है, उसके बाद में हमें बिजनेस यूजर क्रिएट करना होता है, then हम दो, दोस्तों फॉर्म FCGPR अपना फाइल करते हैं। तो ये दोस्तों हमें फॉर्म FCGPR file करना होता है within thirty days of allotment of securities. ठीक है, यहाँ पर हम सिक्योरिटीज़ बोलेंगे, शेयर्स नहीं, क्योंकि सिक्योरिटीज़ में शेयर, डिबेंचर और सारी सिक्योरिटीज़ इंक्लूड होती हैं। तो ये दोस्तों फाइल होता है firms dot R B I dot O R G पे। तो आप इस पोर्टल पे आ जाएंगे या आप गूगल पर नॉर्मल डाल देंगे R B I F C G P R filing, तो भी इस पोर्टल पर ही ये लिंक आपको कर देगा। तो सबसे पहले ये वाला होम पेज हमारे सामने आएगा और दोस्तों इसमें हमें करना क्या है, इसमें आप नीचे ये देख रहे हैं registration form for new entity user. अगर आपकी पहले से यूजर आईडी फर्म्स पोर्टल पर नहीं बनी है तो आपको सबसे पहले यहीं पर जाना है। लेकिन अगर आपकी कंपनी का दोस्तों एक बार फॉर्म फाइल हो चुका है FCGPR वाला, तो फिर आपको न्यू नहीं बनानी है, आप डायरेक्ट लॉगिन करके अपना फॉर्म फाइल कर सकते हैं। तो एंटिटी यूजर पर हम क्लिक करेंगे। एंटिटी यूजर पर दोस्तों हमने क्लिक कर दिया है, हमने क्लिक कर दिया। उसके बाद में ये फॉर्म हमारे सामने ओपन हो गया है। इसमें दोस्तों इससे पहले हम जो इसमें एक लेटर लगाना होता है कंपनी से साइन करके, उसको समझ लेते हैं, तभी ये समझ में अच्छे से आएगा। तो ये दोस्तों फॉर्मेट है उस लेटर का जो हमें लगाना होता है on the letter head of the company. ये है दोस्तों लेटर ऑफ ऑथराइजेशन, यानी कि फॉर्म FCGPR file करने के लिए हम कंपनी के किसी डायरेक्टर को या फिर किसी और एम्प्लॉय को ऑथराइज कर देते हैं कि भैया आप FCGPR form जो है फाइल कर सकते हो और उससे रेलेवेंट जो भी डॉक्यूमेंट है आप साइन कर सकते हो। तो ये लगाना होता है, मतलब एक्नॉलेज करके देना होता है to the chief general manager in charge foreign exchange department Reserve Bank of India New Delhi, या जो भी आपका रीजन है। या न्यू दिल्ली हमेशा नहीं रहेगा, चेंज होता रहेगा। अगर आपका रीजन है कोलकाता तो आप यहाँ पर कोलकाता कर सकते हैं, मुंबई, पटना, या जहाँ जहाँ पर भी RBI का रीजनल ऑफिस है वहाँ पर कर सकते हैं। Dear sir, letter of authorization for creation of entity user in firms portal. ठीक है, और यहाँ पे दोस्तों जिस पर्सन को हम ऑथराइज कर रहे हैं कि ये साइन वगैरह करेंगे आगे, तो B R hereby authorize mister this, उनका यहाँ पर नाम आ जाएगा। और director holding permanent account number, यानी कि उनका पैन नंबर ये है। उनकी जो भी डेजिग्नेशन है, ज़रूरी नहीं कि वो डायरेक्टर ही हो, वो कंपनी के मैनेजर या कोई भी एम्प्लॉई हो सकते हैं, बशर्ते कि वो कंपनी के पेरोल पे हों और कंपनी के अकाउंट से उनके अकाउंट में सैलरी जा रही हो।
तो यहाँ पर जो भी उनके डेजिग्नेशन है वो आ जाएगी, या आप किसी एक डायरेक्टर को भी ऑथराइज कर सकते हैं। उनका यहाँ पर दोस्तों पैन नंबर आ जाएगा। To register as entity user for submission of information in the entity master of foreign investment reporting and management system, यानी कि firms portal पर दोस्तों हम कर देंगे। On behalf of our company, company का नाम अपना ये पे आ जाएगा, हैविंग रजिस्टर्ड ऑफिस ये आ जाएगा, कंपनी का सिन नंबर दोस्तों यहाँ पर आ जाएगा। वी ऑल्सो ऑथराइज मिस्टर, जो उसका नाम ऊपर था वही यहाँ पर आ जाएगा कि वो डिक्लेरेशन दे देंगे, सारे डॉक्यूमेंट साइन कर सकते हैं। और दोस्तों the specimen signature of mister, जो भी हमारा ऑथराइज्ड पर्सन है, ऑथराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव है, उनके यहाँ पर दोस्तों हमें एक सिग्नेचर भी कराने होंगे। और फॉर कंपनी, कंपनी का नाम आ जाएगा, signature, name of person, designation, DIN number. Company के डायरेक्टर, एक डायरेक्टर या बाकी सारे डायरेक्टर मिल करके किसी एक पर्सन को ऑथराइज कर सकते हैं। और यहाँ पे कई लोग गलती ये कर देते हैं कि जिनका नाम यहाँ पर था ऑथराइज्ड में, उनका वो ही ऑथराइज करते हैं, तो सेम पर्सन यहाँ पे नहीं हो सकते हैं दोस्तों, ये बात का ध्यान रखना है। जो पर्सन साइन करने के लिए ऑथराइज हो रहा है उससे कोई अलग पर्सन साइन कर सकता है। अलग पर्सन कौन हो सकता है कि या तो वो कंपनी के डायरेक्टर हो सकते हैं या कंपनी के कंपनी सेक्रेटरी, कंप्लायंस ऑफिसर भी हो सकते हैं जो अपॉइंटेड हैं कंपनी में तब, ठीक है। मोस्ट ऑफ द केसेस में आपको डायरेक्टर से ही साइन कराने हैं या फिर one director plus one CS से साइन कराने हैं, ठीक है। इसको साइन करा लेना है, क्लियर कॉपी में स्कैन करना है। और दोस्तों इसके साथ में हमें जो ये पर्सन ऊपर अथोराइज हो रहे हैं उनके self attested copy of PAN card भी लगानी होती है। पैन कार्ड की कॉपी दोस्तों मैंडेटरी है, अदरवाइज आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमने ये फॉर्म भर लिया है, मतलब ये समझ लिया है डिक्लेरेशन। और अब दोस्तों हम आ जाते हैं यहाँ पर। यहाँ पर हम इनका फर्स्ट नेम लिखेंगे और middle name, last name, as per PAN card इनके जो भी डिटेल है वही दोस्तों हमें यहाँ पर मेंशन करनी है। तो मान लो हम यहाँ पर लिख देते हैं, मैं जैसे अपना ही अगर नाम लिखता हूँ तो यूज़र नेम हम कुछ भी यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं दोस्तों। जैसे मान लो कंपनी के नाम से भी कर सकते हैं, ए बी सी डी दो हज़ार तेईस। मेल आईडी आप लिख सकते हैं यहाँ पर अपनी, जैसे मान लो ये हमने अपनी मेल आईडी लिख दी है, ठीक है। PAN of the authorise person का हमें दोस्तों पैन नंबर भी लिखना है, तो हम पैन नंबर अभी एक डमी डाल देते हैं यहाँ पर दोस्तों। उसके बाद हमें मोबाइल नंबर लिखना होता है, ये उस पर्सन का लिखना होता है जिसको हमने ऑथराइज किया है, ठीक है। अदरवाइज हमें और किसी का नहीं लिखना है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर उस एंटिटी नेम में उस कंपनी का नाम आ जाएगा। एंटिटी टाइप, वो कंपनी है, एलएलपी है या फिर स्टार्टअप है, उसका यहाँ पर आप सेलेक्ट कर देंगे और कंपनी का दोस्तों सिन नंबर डाल देंगे। अगर एलएलपी है तो एलएलपी आईएन नंबर डाल देंगे। और उसके बाद में दोस्तों हमें यहाँ पर डालना होता है रीजनल, यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा रीजनल ऑफिस ऑफ RBI. देख सकते हैं ना, जिस एरिया में आपकी कंपनी का ऑफिस है, देख सकते हैं हर इतनी सारी जगह RBI का रीजनल ऑफिस है। अहमदाबाद, आंध्र प्रदेश, बेंगलोर, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, दिल्ली, गुवाहाटी, हैदराबाद, जयपुर, जम्मू, कानपुर, कोची, कोलकाता, मुंबई, पानाजी, पटना। तो इसके नियर बाई जो भी आपका रजिस्टर्ड ऑफिस है कंपनी का, वही आपको सेलेक्ट करना है। अदरवाइज रिजेक्ट हो जाएगा, रीसबमिशन आ जाएगा, आपको फिर से करना होगा। और इसमें रीसबमिशन ऐसा नहीं आता है, इसमें दोस्तों डायरेक्ट रिजेक्ट होता है, आपको फिर से फ्रेश ही करना होगा। ठीक है, मान लो हमने जी ये हमारा ऑफिस है हाँ, दिल्ली या यूपी में, मतलब इधर हमारी कंपनी है कानपुर से पहले, इधर मतलब मान लो नोएडा या गाज़ियाबाद में, तो हमारा दिल्ली आ जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पर इस कंपनी का सिन नंबर मान लो डाल देते हैं दोस्तों। ये हमने कंपनी का सिन नंबर डाल दिया है। उसके बाद दोस्तों कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस हम डाल देते हैं। कुछ भी मान लो हमने डाल दिया कि जी ये हमारा गाज़ियाबाद। ठीक है, कंपनी का यहाँ पर हमें नाम और डालना होता है दोस्तों, तो कंपनी का हम यहाँ पर नाम अपना डाल देते हैं। ये कंपनी का हमने नाम डाल दिया है। और अथॉरिटी लेटर जो हमने ये वाला देखा है, इसको दोस्तों साइन करा लेना है प्रॉपर। यहाँ पर जो जिस पर्सन को हम ऑथराइज कर रहे हैं उनके सिग्नेचर आ जाएंगे और नीचे किसी और पर्सन के कंपनी के डायरेक्टर के सिग्नेचर आ जाएंगे और इसकी clear copy with self attested copy of PAN card of this person जो जिसको हमने ऑथराइज किया है, दोनों को एक साथ मर्ज करना है और आपको यहाँ पर लगा देना है दोस्तों। ठीक है, यहाँ पर मान लो हम इसको लगा देते हैं, ये हमने लगा दिया है। उसके बाद हम सबमिट पर क्लिक कर देंगे। Mobile number length should be ten digit, तीन दो पाँच तीन आठ। ठीक है, ये दोस्तों हमने सबमिट कर दिया है, तो ये हमारा सबमिट हो चुका है। यार ये दोस्तों हमने सबमिट कर दिया है तो ये हमारा सबमिट हो चुका है। ये आ रहा है ना रिकॉर्ड सेव्ड सक्सेसफुली, तो इतना ही दोस्तों आता है, रिकॉर्ड सेव्ड सक्सेसफुली ही आपका आता है।
जब आपका सबमिट हो जाएगा। और ये नॉर्मली एक से दो वर्किंग डेज का टाइम लेता है, मैक्सिमम 48 आवर्स का प्रोसेस होने में। अगर दोस्तों किसी चीज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह में, तो आपका जो है क्रिएट हो जाता है। ये मतलब लॉगिन आईडी पासवर्ड आपके मेल पर ही आ जाता है, जो मेल आईडी आपने यहाँ पर डाली हुई है। ठीक है, नॉर्मली 48 आवर्स में आ जाता है। अगर आप किसी भी तरीके की वो चाहते हैं, हेल्प वगैरह चाहते हैं RBI की साइड से, तो ये दोस्तों इनकी मेल आईडी है। यहाँ पे help firms at R B I dot O R G dot in करके इनकी मेल आईडी है। तो आप इनको मंडे टू फ्राइडे 10:30 से 6 पी एम तक मेल कर सकते हैं। और अगर आपको कोई क्वेरी आती है या कोई प्रॉब्लम आ रही है तो स्क्रीनशॉट लेकर के इनको मेल कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। कोई अगर आपकी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं।